हेलो नमस्कार, स्वागत है आपका आज के सेशन में। NEET2022 का पेपर हो चुका है और बहुत सारे बच्चों ने पेपर अटेम्प्ट किया है, अच्छा भी किया होगा, कुछ का नहीं अच्छा हुआ होगा। बहरहाल आज हम लेक्चर में डिस्कस करेंगे chemistry का पोर्शन NEET2022 के लिए और देखेंगे क्या-क्या क्वेश्चंस किस तरीके से पूछे गए थे। बहुत ही बैलेंसिंग पेपर था और अगर आप लोगों ने, अ, पेपर देखा हो, पेपर को, अ, समझा हो, पढ़ा हो, तो एनालिसिस की हो, तो आपको समझ में आ रहा होगा कि अगर आपने बेसिक कॉन्सेप्ट्स पे काम किया है, लेक्चर्स ठीक से देखे हैं, तो आप इन क्वेश्चंस को आराम से कर सकते थे। चलिए फर्स्ट क्वेश्चन जो हमारे पास है वो ये है, अ, इंग्लिश में हम देखते हैं, हिंदी माध्यम वाले भी देख सकते हैं, यहाँ पे हिंदी माध्यम का भी है। दो स्टेटमेंट गिवन है, आपसे कह रहा है इन द स्टेटमेंट फर्स्ट कहता है in the coagulation of negative sol. यहाँ पे जो डेटा गिवन है ये किसके लिए गिवन है, नेगेटिव सॉल के लिए डेटा गिवन है। नेगेटिव सॉल के लिए आपसे कह रहा है the flocculation power of the three given ions as in order. आपसे कह रहा है कि जो स्कंदन के लिए जो क्षमता है, आपका प्रेसिपिटेशन बनाने के लिए जो क्षमता है वो किस ऑर्डर में होगी। तो इसके बारे में हमें पता है कि जितना ज़्यादा पॉजिटिव चार्ज होगा फॉर द नेगेटिव सॉल, उतनी ही ज़्यादा आपकी कोगुलेशन पावर होगी, आ, उतनी ज़्यादा आपकी फ्लोकुलेशन पावर होगी, स्कंदन क्षमता होगी। तो यहाँ पे अगर हम बात करें तो पहला स्टेटमेंट तो ठीक है। सेकंड स्टेटमेंट की बात करें in the coagulation of positive sol, अगर पॉजिटिव सॉल की बात करें तो यहाँ पे फ्लोकुलेशन पावर का जो ऑर्डर दिया हुआ है वो इस तरीके से दिया हुआ है। तो सेम एज जैसा आपके लिए उसमें गिवन है, अ, स्टेटमेंट फर्स्ट में, वैसा ही आपका स्टेटमेंट सेकंड में भी होगा। अगर आप, अ, पॉजिटिव सॉल की बात करेंगे, अ, धनात्मक सॉल की बात करेंगे, तो वहाँ पे जितना नेगेटिव चार्ज होगा एनायन पे उतनी ज़्यादा पावर होगी। तो नेगेटिव चार्ज की अगर हम बात करें तो यहाँ पे माइनस वन है, यहाँ पे माइनस टू है और यहाँ पे माइनस थ्री है। तो यहाँ पे फॉस्फेट पे क्या हो गया, ज़्यादा नेगेटिव है, लेकिन इसके लिए ऑर्डर गलत लगाया हुआ है। इसका मतलब ये है कि ये ऑप्शन तो, स्टेटमेंट तो रॉन्ग है। तो यहाँ से सही स्टेटमेंट हमारा क्या हो जाएगा, statement first is correct but statement second is incorrect. तो प्रथम कथन हमारा सत्य है, दूसरा कथन हमारा असत्य है। चलिए सेकंड क्वेश्चन की बात करते हैं। पॉलीमर chemistry से एक बढ़िया क्वेश्चन है। पहला क्वेश्चन था इस सर-, सरफेस chemistry से, जैसा आप जानते हैं कोलॉइडल से हमारा क्वेश्चन था। सेकंड क्वेश्चन की अगर हम बात करें, सेकंड की, which statement regarding polymer is not correct. इस बार के पेपर में नॉट और, अ, इनकरेक्ट के बे-, क्वेश्चंस बहुत सारे हैं, इस बार करेक्ट वाले क्वेश्चंस कम है। तो नॉट करेक्ट हमसे पूछा है, fibre possess high, uh, tensile strength, जो आपके रेशे होते हैं उनकी तन सामर्थ्य क्या होती है, उच्च होती है, बहुत ज़्यादा उनकी तन्यता होती है। सेकंड आपसे कह रहा है इनकरेक्ट हमें चूज करना है, ये ध्यान रखिएगा।
Thermoplastic polymer are capable of repeatedly softening and hardening on the heating and cooling respectively. जो थर्मोप्लास्टिक हमारे पास आ, आ, क्या बोलते हैं बहुलक होते हैं, पॉलीमर होते हैं, वो ठंडा और गर्म करने पे उनके प्रॉपर्टी में क्या हो जाता है, चेंज आ जाता है। वो ये कह रहा है कि ठंडा अगर करेंगे, गर्म और ठंडा करने पे ही इनमें क्या होता है, सॉफ्ट और हार्ड हो सकते हैं। तो ये बात भी सत्य है, तो ये हमारा आंसर नहीं हो सकता। थर्मोसेटिंग पॉलीमर आर रीयूजेबल। अब बेटा आपने वेकेलाइट अगर देखा होगा तो वेकेलाइट अगर हीट किया और वो क्या करेगा, अपने बॉन्ड ब्रेक करके एक नया कंपाउंड बना देगा, तो हम उसका रीयूज नहीं कर सकते, उस फॉर्म में उसको दोबारा से प्रयोग नहीं कर सकते। तो यहाँ पे जो इनकरेक्ट स्टेटमेंट हो जाएगा वो हमारा इनकरेक्ट स्टेटमेंट हो जाएगा थ्री। तो थ्री हमारा क्या है, इनकरेक्ट स्टेटमेंट है, तो ऑप्शन हमारा ये सही हो गया। अगला देखते हैं, अगला हमारे पास है प्रश्न नंबर <clears throat> फिफ्टी थ्री। ये सेट जो मैं डिस्कस कर रहा हूँ ये टी टू सेट है, जो बच्चे टी टू सेट की बात हो जिस पे वो इसको डायरेक्टली देख ले, अदरवाइज जिसके पास कोई और सेट हो तो उसमें इन क्वेश्चंस को चेक कर सकता है, ऑप्शंस को चेक कर सकता है according to the given options. ठीक है, क्वेश्चन इसमें फिर से पूछ रहा है incorrect statement regarding chirality. Chirality के बेसिस पे आपको इनकरेक्ट स्टेटमेंट आपको बताना है। The product obtained by S N two reaction of haloalkane given chirality at the reactive site shows inversion of configuration. आपसे कह रहा है कि अगर आपके S N two, S N two reaction में आप सब जानते हैं सिंगल स्टेप रिएक्शन है, इन्वर्जन ऑफ कॉन्फ़िगरेशन होता है और इन्वर्जन ऑफ कॉन्फ़िगरेशन कायरलिटी के साथ ही चलती है, तो आप ध्यान रखें इस वाले पॉइंट का, तो ये तो आपका करेक्ट है, तो ये आपका आंसर नहीं होगा। सेकंड कह रहा है enantiomer are superimposable image, superimposable mirror image on each other. आपसे कह रहा है कि जो इनेंशियोमर होते हैं वो super imposable mirror image form करते हैं एक दूसरे की, तो ये स्टेटमेंट क्या है, इनकरेक्ट स्टेटमेंट है और यही हमारा क्या हो जाएगा, सही आंसर हो जाएगा कायरलिटी से रिलेटेड। बाकी आपके लिए देखें रेसमिक जीरो ऑप्टिकल रोटेशन, जितना आपका डी होगा उतना एल होगा, जितना पॉजिटिव होगा उतना नेगेटिव होगा। एस एन वन में रेसमिक मिक्सचर बनता है तो इसमें दोनों आपके प्रेजेंट होते हैं, तो आपका यहाँ पे ऑप्शन बी इनकरेक्ट हो गया। अब यहाँ पे एक बहुत बढ़िया ग्रिग्नार्ड रिएजेंट की रिएक्शन कार्बन डाइऑक्साइड के साथ गिवन है और उम्मीद है इस क्वेश्चन को आपने सबने किया होगा, लेकिन इसमें आपसे प्रोडक्ट नहीं पूछ रहा है, इसमें आपसे पूछ रहा है ये जो वाई इंटरमीडिएट बनेगा बिफोर द हाइड्रोलिसिस जो प्रोडक्ट बनेगा उसकी बात कर रहा है। आप सब जानते हैं कि आर एम जी एक्स जो होता है ये Grignard reagent R negative M G X positive इस तरीके से टूटेगा और ये आपका किस पे रिएक्ट कर, अटैक करेगा, कार्बन के इस पोजीशन पे आपका अटैकिंग होगी और यहाँ पे क्या हो जाएगा, जो, अ, कंपाउंड बन जाएगा वो बन जाएगा आर सी ओ ओ नेगेटिव और यहाँ पे आ जाएगा एम जी एक्स, क्योंकि ये आपका बन जाएगा ये वाला एसिटेट फॉर्म और यहाँ पे एम जी एक्स और एम जी एक्स पे ओवरऑल क्या आएगा, पॉजिटिव चार्ज हो जाएगा। तो यहाँ पे सही आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन हमारा फोर करेक्ट हो जाएगा, R M G X, R C O O M G X, ठीक है, आर सी ओ ओ नेगेटिव और एम जी एक्स पे टोटल पॉजिटिव चार्ज। ओके, ध्यान रखिएगा यहाँ पे एक्स पे नेगेटिव चार्ज नहीं गिवन है। अगर एक्स पे नेगेटिव चार्ज गिवन नहीं है तो मैग्नीशियम पे इसका, अ, टोटल माइनस टू होता है, तो एक माइनस यहाँ से कन-, अ, पॉजिटिव को कैंसिल आउट करेगा, तो यहाँ पे ओनली प्लस चार्ज हमारे पास बचेगा। सॉल्यूशन, अ, या कंसंट्रेशन का बहुत ही आसान सवाल आपसे पूछा है, बहुत ही इजी क्वेश्चन, उम्मीद है इसको आपने देखते ही सॉल्व कर दिया होगा। बड़ा आसान सा सवाल है, आपसे कह रहा है इन वन मोलल सॉल्यूशन, यानी मोलैलिटी आपको गिवन है वन, डेट कंटेन 0.5 मोल। आपसे कह रहा है कि नंबर ऑफ मोल कितना है 0.5। आपसे कह रहा है सल्यूट का मास कितना होगा, तो मोलैलिटी का हमें फॉर्मूला पता है, number of moles of solute divided by mass of solvent. तो यहाँ पे मोलैलिटी गिवन है डेट इज वन, मोलैलिटी की वैल्यू कितनी है वन गिवन है, और एन बी की वैल्यू कितनी है पॉइंट फाइव, और ये वैल्यू हमें कितनी गिवन है निकालनी है, कैलकुलेट करनी है। तो यहाँ से हमारे पास क्या आ जाएगा 0.5 किलोग्राम आ जाएगा, और जिसको आप सॉल्व कर सकते हो तो ये आ जाएगा 500 ग्राम। तो सही आंसर हमारा क्या हो जाएगा, सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी विलायक के हमारे पास 500 ग्राम होंगे। उम्मीद है ये पांच क्वेश्चन आपको समझ में आए होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चंस के ऊपर चलते हैं। Match the following very easy questions from hydride, यानी एच, एच से हमारा सीधा सीधा क्वेश्चन है, एच से हम क्वेश्चन लेके आए हैं। एच, अ, हाइड्रोजन चैप्टर जो है वहां से हमारा सीधा सा क्वेश्चन है। देखें क्या क्वेश्चन कहता है, वो ये कहता है आपको मैचिंग करनी है और यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट टाइप के हाइड्राइड आपको गिवन है। अगर ये डिफरेंट टाइप के हाइड्राइड गिवन है, अब देखें ऑप्शंस में भी आप देख सकते हैं बेटा, ए के चार ऑप्शन गिवन है। अगर मैंने एक ही मैचिंग ठीक कर दी तो इसका मतलब मेरा आंसर क्या मिल जाएगा, ठीक मिल जाएगा। आपको पहला जो हाइड्राइड गिवन है डेट इज मैग्नीशियम हाइड्राइड, और आप ध्यान रखें कि ग्रुप वन और ग्रुप टू के जो, अ, मेटल्स होते हैं वो ज़्यादा इलेक्ट्रोपॉजिटिव होते हैं और हाइड्रोजन के साथ कैसा, अ, हाइड्राइड बनाते हैं, वो बनाते हैं आयनिक हाइड्राइड। तो यहाँ पे एम जी एच टू तो बनेगा आयनिक हाइड्राइड, और M G H two ionic hydride बनेगा तो यहाँ पे ए का ऑप्शन फोर हो गया। सीधे सीधे हमें टाइम वेस्ट नहीं करना है, सीधे सीधे आंसर लगाना है, तो ये आंसर हमारा हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर। ध्यान रहेगा इस बात का। बाकी आप इसके रेस्पेक्ट में अगर नहीं भी आता है तो और चीज़ें देख सकते हैं। जैसे हम बात करें एच एफ, अगर एच एफ की बात करें तो एच एफ में आपके पास क्या हो जाएगा, इलेक्ट्रॉन रिच हो जाएगा एच एफ, एच एफ क्या होगा, इलेक्ट्रॉन रिच हाइड्राइड हो जाएगा। बी टू एच सिक्स, अब डाइबोरेन पे भी दो क्वेश्चन हमारे पास पेपर में है, एक ये क्वेश्चन है, एक और क्वेश्चन है हमारे पास। तो जो बी टू एच सिक्स होता है डाइबोरेन, ये कैसा होता है, इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट होता है। आपने अगर इसकी ज्योमेट्री पढ़ी होगी, three centre two electron bond अगर पढ़ा होगा तो यहाँ पे ये इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट होता है। तो यहाँ पे आंसर हमारा क्या हो जाएगा, सीधे सीधे फोर करेक्ट हो जाएगा, ऑप्शन नंबर <coughs> फोर करेक्ट हो जाएगा क्वेश्चन नंबर फिफ्टी सिक्स में। ऑर्गेनिक का क्वेश्चन है, चलिए देखते हैं क्या कहता है। क्वेश्चन नंबर हमारे पास fifty seven, the boiling point first पढ़ते हैं। The boiling point of aldehyde and ketone are higher than hydrocarbon of comparable molecular mass because the weak molecular association in aldehyde and ketone due to dipole dipole interaction. ध्यान रखिएगा बेटा, डाइपोल डाइपोल इंटरेक्शन करेक्ट है, लेकिन weak molecular forces, weak molecular association ये गलत बात है। तो इसी वीक मॉलिक्यूलर एसोसिएशन की वजह से ये वाला स्टेटमेंट तो हमारा हो जाता है wrong. On the basis of dipole dipole ये करेक्ट होता अगर वीक मॉलिक्यूलर एसोसिएशन नहीं गिवन होता। तो स्टेटमेंट फर्स्ट तो हमारा क्या हो जाएगा, इनकरेक्ट हो जाएगा। सेकंड स्टेटमेंट की बात करते हैं, boiling point of aldehyde and ketone are lower than the alcohol of similar molecular masses due to absence of hydrogen bonding. बिल्कुल सही बात है, एल्डिहाइड और कीटोन में हाइड्रोजन बॉन्डिंग नहीं होती है और आपके अल्कोहल में बहुत ही प्यार से हाइड्रोजन बॉन्डिंग हो जाती है, जिसकी वजह से इनका बॉइलिंग पॉइंट क्या हो जाता है, हायर हो जाता है। तो इसीलिए यहाँ पे ये वाला स्टेटमेंट सही हो गया, तो ऑप्शन हमारा यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा, option number three. Question number fifty seven, option number हमारा थ्री करेक्ट हो गया। One more matching question, match the following, very easy. इस क्वेश्चन को भी हम देखें तो वो ये कह रहा है कि आपको प्रोडक्ट्स गिवन है, आपको प्रोडक्ट्स गिवन है और आपसे कह रहा है कि reaction of carbonyl compound with, आपसे कह रहा है कार्बोनिल कंपाउंड की इनमें से किससे रिएक्शन करें तो ये हमारे पास प्रोडक्ट बनेंगे। अगेन यहाँ पे आप ए के ऑप्शंस देखिए, अगर आप ए के ऑप्शंस देख रहे हैं तो सारे ऑप्शन अलग-अलग आपको गिवन है, first second third and fourth. अगर मैंने ए को चेक कर लिया तो हमारे पास आ, सही आंसर आ जाएगा। साइनोहाइड्रिन अगर हम बात करें तो OH ग्रुप भी होना चाहिए एक ही कार्बन पे, CN ग्रुप भी होना चाहिए एक ही कार्बन पे। और ये एडिशन किससे होगी, जब हम एडिशन कराएँगे HCN से, रिएक्शन कराएँगे HCN से, तो आपका A जो हो जाएगा वो आपका क्या हो जाएगा, फोर के साथ मैच करेगा, ऑप्शन हमारा थर्ड करेक्ट हो जाएगा। चलिए ये तो डायरेक्टली क्वेश्चन हो गया, बाकी आप और भी देख सकते हैं, जैसे ऑक्साइम क्या होगा, एन एस टू एच इसके साथ रिएक्शन कराते हैं, ऑक्साइम हमारा बनता है, तो डी का हमारा क्या हो गया, फर्स्ट हो गया। तो डी भी आप चेक करते हैं, लेकिन डी में आपको फर्स्ट ऑप्शन ज़्यादा है कि एलिमिनेशन आपको करने में थोड़ी सी दिक्कत होती। अच्छा एक और चीज़ देखिएगा, अगर मैं यहाँ पे बात करूँ शिफ बेस की, तो शिफ बेस क्या होता है, आर एन एस टू के साथ अमाइंस के साथ रिएक्शन करके हम बनाते हैं, एसिटल हमारा फॉर्म करता है अल्कोहल में, तो एल्कोहल के साथ रिएक्शन करेंगे तो आपका ओ एच ओ आर दो आ जाएंगे, तो एसिटल फॉर्मेशन हमारे पास हो जाएगी, ठीक है। चलिए, तो ऑप्शन हमारा क्या हो जाएगा, ऑप्शन थ्री करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम मूव करते हैं। What is next question? Question number fifty nine from, uh, ideal gas equation law. Dalton के आंशिक दाब नियम के लिए निम्नलिखित में से कौन सा गणितीय समीकरण सही नहीं है? Which one is not correct mathematical equation for Dalton's law of partial pressure? Dalton's law of partial pressure है और यहाँ पे पी टोटल, पी आपको गिवन है total pressure of gaseous mixture. तो आपसे कह रहा है कि कौन सा सही नहीं है। तो यहाँ पे अगर हम बात करें तो P is equal to N one R T upon V, N two R T upon V, तो ये, अ, पार्शियल प्रेशर का sum is equal to total pressure सही है, तो सही नहीं है, ध्यान रखिएगा यहाँ पे इनकरेक्ट स्टेटमेंट पूछ रहा है, तो इसमें आप कंफ्यूज मत होइएगा। सेकंड आपसे कह रहा है क्वेश्चन नंबर फिफ्टी नाइन में सेकंड पार्ट आपसे कह रहा है कि P I is equal to X I P, P जहाँ पे क्या है टोटल प्रेशर है और ये आपका <clears throat> डाल्टन लॉ, तो ये आपका सही हो गया। यहाँ पे बात कर रहे हैं P I is equal to X I P naught I, ये आपका राउल्ट्स लॉ हो गया, तो ये आपका डाल्टन लॉ से रिलेटेड नहीं है, ये लिक्विड के लिए लगेगा, डाल्टन लॉ गैसेस के लिए वैलिड है, तो ये आपका सही आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन हमारा थ्री करेक्ट हो जाएगा, यानी इनकरेक्ट स्टेटमेंट हमारा क्या हो गया, ऑप्शन थ्री हो गया। Next question again match the following, आपको यहाँ पे, अ, मेडिसिन्स गिवन है और उनके मॉलिक्यूल आपको आइडेंटिफाई करने हैं। वेरी वेरी इजी कह सकते हैं क्या, नहीं, चलिए देखते हैं। थोड़ा सा ट्रिकी है क्योंकि यहाँ पे फिर से वही बात है, आपको वो ऑप्शन चूज करना है जिसमें आपको पॉसिबिलिटी ठीक ठाक लगे। अब ए का देखो, थर्ड थर्ड और फर्स्ट और फोर, ये इन तरीके से, तो इसका मतलब मैं ए पे चांस ले सकता हूँ। अब यहाँ पे आपको ध्यान अगर नहीं आ रहा है तो आप थोड़ा सा सोचिए, आप यहाँ पे क्वेश्चन में आंसर हमारा क्या हो जाएगा। ये जो एंटा एसिड्स होते हैं, आपको मैंने कहा कि गैस बनेगी तो सीमेंट का यूज़ करिएगा, तो सीमेंट का मतलब ये नहीं कि सीमेंट खाना है, एक हमारे पास केमिकल होता है जिसको हम बोलते हैं सिमेटाडाइन, सिमेटा, सिमेट, अ, सिमेटाई, अ, सिमेटाइडाइन, सिमेटाइडाइन, ठीक है। तो ये आपका क्या हो जाएगा, यहाँ पे थर्ड आपका ऐड हो जाएगा, तो ऑप्शन यहाँ पे ये और ये हो जाएगा, यानी दो तो आपके इनकरेक्ट हो गए, तो फर्स्ट और फोर्थ में से एक ऑप्शन हमारा हो सकता है। आगे हम बात करते हैं कि आपको एनाल्जेसिक, एंटीहिस्टामाइन और एंटी माइक्रोबियल्स इसमें से आपको चूज करना है। देखते हैं बी के ऑप्शन में, अगर मैं बी का ऑप्शन सेलेक्ट कर लूँ तो मेरे को करेक्ट आंसर मिल जाएगा। तो बी हमारे पास क्या है, एंटीहिस्टामाइन। तो एंटीहिस्टामाइन ये मेरे को लगता है थोड़ा टफ होगा, शेल्डन आपको नहीं पता होगा तो कोई बात नहीं, ये शेल्डन होता है, ये भी नहीं पता है। तो अगर हम बात करें एनाल्जेसिक की, तो एनाल्जेसिक हमारा क्या होता है बेटा, मॉर्फिन होता है। मॉर्फिन हमारा क्या होता है? एनाल्जेसिक होता है। तो अगर आपने मॉर्फिन भी लगा लिया, ज़्यादातर मूवी आपने देखा होगा कि अगर कोई हीरो की चोट लग जाए तो उसको मॉर्फिन का इंजेक्शन दे देते हैं ताकि उसको पेन ना हो और वो आगे खेलता रहे। तो ये आपका क्या हो जाएगा? एनाल्जेसिक क्या हो जाएगा? मॉर्फिन। तो यहाँ पे सी का ऑप्शन क्या हो जाएगा? सेकंड। तो ऑप्शन हमारा क्या हो जाएगा? फर्स्ट करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट स्टेटमेंट आपसे कह रहा है क्वेश्चन नंबर 61, 61 में आपसे कुछ बातें हैं बहुत ही अच्छी। अब आप इसको पी ब्लॉक से मान सकते हैं क्वेश्चन को, और बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है पी ब्लॉक से। The boiling point of the following hydride of group 16 element increases in the order. आपसे कह रहा है कि हाइड्राइड का बॉइलिंग पॉइंट्स गिवन है 16 के, और जिसमें H2O का बॉइलिंग पॉइंट सबसे कम दिया हुआ है, स्टेटमेंट ही गलत हो गया। वाटर का बॉइलिंग पॉइंट बहुत ज़्यादा होता है, सबसे ज़्यादा होता है अपने ग्रुप में हाइड्राइड के फॉर्मेशन में। क्यों? क्योंकि इसके अंदर बनती है हाइड्रोजन बॉन्डिंग। तो ये तो स्टेटमेंट आपका क्या हो गया, रॉन्ग हो गया। अगर ये स्टेटमेंट रॉन्ग है मेरे भाई, तो यहाँ पे सेकंड स्टेटमेंट भी चेक कर लेते हैं। The boiling point of these hydride increases with the increase in molecular masses in the light of the, अच्छा आपसे कह रहा है कि ये जो हाइड्राइड गिवन है ये आपके इंक्रीज होते हैं मॉलिक्यूलर मासेस की वजह से। ध्यान रखें एक फैक्टर और लगता है इंट्रामोलिकुलर अट्रैक्शन फोर्स, जो बॉन्डिंग फोर्स लगता है हाइड्रोजन, जिसकी वजह से इनका मास बॉइलिंग पॉइंट इंक्रीज होता है। केवल मास एक सिंगल फैक्टर नहीं है जो आपका बॉइलिंग पॉइंट डिसाइड करेगा। तो ये स्टेटमेंट भी गलत हो गया। तो statement first is incorrect, statement second is incorrect. तो यहाँ पे आपका सही आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर फर्स्ट। सही आंसर क्या हो जाएगा, option number first, both are incorrect. Very easy, IUPAC name of the complex, coordination number given है 2, तो इसका चार्ज हो जाएगा प्लस वन, कोऑर्डिनेशन नंबर गिवन है 2, चार्ज हो जाएगा प्लस वन। और पहले आप कैटायन की बात करेंगे, कैटायन कोऑर्डिनेशन स्फीयर की बात करेंगे तो ये आएगा डाई एक्वा, किसी में डाई एक्वा गिवन नहीं है, है क्या गिवन? हाँ गिवन है, di aqua silver, di aqua silver cyanide वाला तो कैंसिल हो गया, डाई एक्वा सिल्वर सेकंड आपको ऑक्सीडेशन स्टेट दिए तो ये भी गलत हो गया, फर्स्ट ऑक्सीडेशन स्टेट ये वाला सही हो गया। Next question from organic chemistry, question number हमारे पास है 63, very easy question. Which of the following is suitable to synthesize का क्लोरोबेंजीन? तो क्लोरोबेंजीन बनाने के लिए इनमें से कौन सी प्रोसेस बहुत ज़्यादा सूटेबल है? भाई बेंजीन के साथ HCl डायरेक्टली रिएक्ट करेगा नहीं, और अगर हमने अमाइन की रिएक्शन HCl से कराई तो ये आपकी एसिड बेस रिएक्शन होगी और सॉल्ट बन जाएगा यहाँ पे, तो ये भी हमारा आंसर नहीं होगा। बेंजीन की Cl2 और एनहाइड्रस FeCl3 यानी लुईस एसिड के प्रेजेंस में रिएक्शन कराएंगे तो यहाँ पे ये प्रोसेस हमारी आसानी से हो जाएगी। तो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 63 का 4 ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। रही बात फिनॉल और NaNO2HCl की, तो फिनॉल N A two, N A N O ये नाइट्रेशन के काम आएगा किसमें, जब हम फिनॉल का नाइट्रेशन कराने के काम आएँगे तो ऑर्थोपैरा मेटा प्रोडक्ट मिल जाएँगे। फिलहाल उससे भी हमें कोई मिले वाला है नहीं, क्लोरोबेंजीन तो मिलेगा नहीं, तो फिलहाल हमारा सीधा आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर 4 हो जाएगा। अगला आपसे कह रहा है कि नीचे जो आपको स्टेटमेंट दे रखे हैं फिर से आप पढ़िए, बहुत ही सही क्वेश्चंस दिए हुए हैं। असर्शन आपको दिया हुआ है ICl is more reactive than I2। आपसे कह रहे हैं इंटर हेलोजन कंपाउंड है ICl, वो I2 से ज़्यादा रिएक्टिव होता है। ये तो हमें पता ही है कि ICl जो है वो I2 से ज़्यादा रिएक्टिव होगा, क्योंकि भैया वो इंटर हेलोजन कंपाउंड है, बॉन्डिंग नेचर में इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस आ गया है थोड़ा बहुत, जो भी आना चाहिए था, रिपल्शन फैक्टर भी लगेगा इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन के बीच में। तो यहाँ पे आपका स-, जो फर्स्ट असर्शन है, असर्शन की अगर हम बात करें तो ये हमारा क्या हो जाएगा, असर्शन ठीक ठाक सा लग रहा है, तो ये तो सही है। रीज़न की बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर 64 में, ICl bond is weaker than II bond. ये जो आपको दे रखा है ICl bond वीकर होता है II bond से, ये गलत दे रखा है, तो ये आपका रीज़न क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। असर्शन ठीक है, तो ऑप्शन हमारा क्या हो जाएगा, सेकंड करेक्ट हो जाएगा। A is correct but R is not correct, A is correct but R is not correct. सदी का इस पेपर का सबसे easy question, question number 65, IUPAC naming of, uh, 119, 1 क्या होता है अन, फिर 1 क्या होता है अन, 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 और क्या हो जाएगा 9 क्या होता है एनियम, तो अन अन एनियम कौन सा ऑप्शन हो गया, तो आपका अन अन एनियम है यहाँ पे, ऑप्शन नंबर 4 करेक्ट हो जाएगा, अन अन एनियम। और ये रिएक्टिविटी सीरीज या फिर आप कहें इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री, यहाँ से क्वेश्चन है, आपको सबकी ox-, अ, स्टैंडर्ड इलेक्ट्रोड पोटेंशियल गिवन है और आपसे कह रहा है कि on the basis of standard electrode potential predict, uh, which of the following reaction not occur, इनमें से कौन सी डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन नहीं होगी। तो डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन के लिए सबसे इंपॉर्टेंट क्या है, जिसका ऑक्सीडाइजिंग पोटेंशियल ज़्यादा होता है वो दूसरे को आसानी से डिस्प्लेस कर सकता है, यानी जिसकी नेगेटिव वैल्यू ज़्यादा हो जाएगी, अ, स्टैंडर्ड इलेक्ट्रोड पोटेंशियल में, वो दूसरे को क्या कर देगा, डिस्प्लेस कर देगा। और जिसकी पॉजिटिव वैल्यू सबसे ज़्यादा है वो हर किसी से डिस्प्लेस होके आ जाएगा, रिडक्शन पोटेंशियल जिसका ज़्यादा है। ध्यान रहेगी ये बात, ठीक है। तो यहाँ पे सबसे ज़्यादा रिडक्शन पोटेंशियल किसका है, यहाँ पे लास्ट ऑप्शन हमारा एजी, तो एजी का रिडक्शन पोटेंशियल अगर सबसे ज़्यादा है तो ये आपका केवल रिड्यूस होगा, ऑक्सीडाइज नहीं होगा। तो यहाँ पे आप देख लें ऑप्शन नंबर थर्ड हमारा करेक्ट हो जाएगा। वैसे भी आप जानते हैं कि सिल्वर जो है वो कॉपर से कम रिएक्टिव होता है तो डिस्प्लेस नहीं करा सकता। तो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर थ्री, अ, क्वेश्चन नंबर 66 का ऑप्शन नंबर 3 करेक्ट हो गया। एरोमेटिक कंपाउंड, सॉरी हाँ, यहाँ पे पूछ रहा है which of the following is not an aromatic compound. आपसे पूछ रहा है कौन सा एरोमेटिक नहीं है।
फर्स्ट, सारे sp2 हाइब्रिडाइज्ड हैं, यानी आप देख लीजिए जिसमें sp3 आ जाएगा वो आपका नॉन एरोमेटिक होता है, एरोमेटिक नहीं होता। sp3, S, इसमें sp2, sp2 और इसमें ये वाला जो आ रहा है ये आपका sp3 आ रहा है, तो ये आपका क्या हो जाएगा, नॉन एरोमेटिक हो जाएगा, एरोमेटिक नहीं होगा। ऑप्शन हमारा 3 करेक्ट है। बाकी आप कॉन्जुगेटेड इलेक्ट्रॉन निकाल लोगे, 6 पाई इलेक्ट्रॉन हो गया, 2 पाई इलेक्ट्रॉन हो गया और यहाँ पे 6 पाई इलेक्ट्रॉन हो गया। तो 6 पाई इलेक्ट्रॉन और 2 पाई इलेक्ट्रॉन अगर हैं तो हकल रूल फॉलो करेंगे, एरोमेटिक हो जाएंगे। बाकी ये आपका नॉन एरोमेटिक हो जाएगा। ऑप्शन हमारा 3 करेक्ट हो गया। क्वेश्चन नंबर 67, उम्मीद है कि 67 तक 17 क्वेश्चन तक आपको समझ में आ गए होंगे। Question number 68 from carbon compounds, और ध्यान रहे पी ब्लॉक का फिर से, diamond is covalent and graphite is ionic. ध्यान रहे चूज करेक्ट स्टेटमेंट, आपसे कह रहा है कि सही स्टेटमेंट आप, अ, चूज करिए। डायमंड कोवेलेंट होता है, ग्रेफाइट आयनिक होता है, गलत हो गया। Diamond is sp3 hybridize, graphite is sp2 hybridize, तभी तो ग्रेफाइट में मोबाइल इलेक्ट्रॉन होता है और डायमंड आपका हार्ड होता है। तो सही ऑप्शन हमारा क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर 2 हो जाएगा 68 में। क्वेश्चन नंबर 69 फिर से आपका स्टेटमेंट टाइप क्वेश्चन है, बड़ा सही सा क्वेश्चन आपको दिया हुआ है। Question number 69, primary aliphatic amine reacts with HNO2 to give unstable diazonium salt. Primary aliphatic amine reacts with HNO2 gives diazonium salt. चलिए पहले स्टेटमेंट को थोड़ा रुक के देखते हैं, सेकंड स्टेटमेंट की बात करते हैं। Primary aromatic amine reacts with HNO2 to form diazonium salt which are stable even above 300 Kelvin. ध्यान रहे जब भी हम डायजोटाइजेशन रिएक्शन करते हैं तो 0 से 5 डिग्री सेल्सियस हमारा टेम्परेचर रहता है। इससे ऊपर टेम्परेचर पे जो हमारा डायजोनियम सॉल्ट बनता है, जैसे एरोमेटिक में अगर हम बात करें तो डायजोनियम सॉल्ट जो हमारा बनेगा ये आपका नाइट्रोजन दे देगा, फटाफट से नाइट्रोजन निकल जाएगा तो अनस्टेबिलिटी आ जाएगी। कब? जब आपका 300 केल्विन से ज़्यादा टेम्परेचर है। तो ये स्टेटमेंट तो आपका क्या हो गया, डेफिनेटली इनकरेक्ट हो गया। अब आते हैं आपके फर्स्ट स्टेटमेंट पे। पहला स्टेटमेंट कह रहा है कि एलिफेटिक अमाइन जो है एच एन ओ टू से रिएक्ट करके अनस्टेबल डायजोनियम सॉल्ट देता है। बिल्कुल सही कह रहा है कि अगर आपके पास एलिफेटिक अमाइन है और आप एच एन ओ टू से रिएक्शन कराएंगे तो यहाँ पे आपका जो डायजोनियम सॉल्ट बनना चाहिए था उसमें प्रॉब्लम क्या होगी कि यहाँ पे N O N two gas क्या हो जाएगी, तुरंत रिलीज हो जाएगी और आपको कार्बोकेटायन फॉर्मेशन मिल जाएगी। तो ये अनस्टेबल होता है, तो ये स्टेटमेंट आपका ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, option, uh, second, statement first is correct but statement second is incorrect. Again assertion reason, in a particular point defect an ionic solid is electrically neutral even if few of its cation are missing from its unit cell. ध्यान रहे यहाँ पे आपसे कह रहा है कि कैटायन जो है वो यूनिट सेल से मिसिंग होंगे, ये आपको असर्शन दिया हुआ है। रीजन की बात करते हैं, in an ionic solid Frenkel defect arise due to the dislocation of cation. यहाँ पे डिसलोकेशन गिवन है, यहाँ पे मिसिंग गिवन है, दोनों में बहुत अंतर होता है, जमीन आसमान का अंतर होता है। दोनों सही हैं अपनी जगह, असर्शन भी ठीक है, रीजन भी ठीक है, बट यहाँ पे दोनों एक दूसरे को एक्सप्लेन नहीं कर रहे, ठीक है। तो यहाँ पे option first correct, option second correct, but R is not the correct explanation of A, reason is not correct. तो यहाँ पे ऑप्शन फर्स्ट करेक्ट हो जाएगा हमारा। जेल्डाल मेथड की बात कर रहे हैं, एस्टिमेशन ऑफ, um, नाइट्रोजन। ध्यान रहे जो भी हेट्रोसाइक्लिक अमाइंस होते हैं, हेट्रोसाइक्लिक अमाइन, वो हम यूज़ नहीं कर सकते क्योंकि टेस्ट नहीं दे सक-, देता वो हमारे लिए। अच्छा, नाइट्रो कंपाउंड ये भी हम यूज़ नहीं करते, डायएजो कंपाउंड ये भी हम यूज़ नहीं करते, तो ये भी नहीं करेंगे, तो हमारे लिए क्या हो जाएगा, केवल अमाइन हो जाएगा। ऑप्शन हमारा बी करेक्ट, यानी सेकेंड ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। Which of the following PV curve represent the maximum work done? आप जानते हैं maximum work done, work, uh, PV के ग्राफ में क्या होता है, area under the curve, area under the curve. अब एरिया अंडर द कर्व है तो इसका मतलब आप इन चारों ग्राफ को डिस्कस कर लीजिए, देख लीजिए, तो आपको ये पता चलेगा जो फर्स्ट ग्राफ आपको गिवन है, फर्स्ट वाला, इसका एरिया क्या होगा, सबसे ज़्यादा होगा कर्व के अंदर, तो यही हमारा आंसर सही हो जाएगा जिसमें आपको सबसे ज़्यादा वर्क डन देखने को मिलेगा। क्वेश्चन नंबर हमारे पास है 73। 73 क्या हो जाएगा, which of the following statement is not, फिर से not correct about diborane. Diborane के रेस्पेक्ट में आपको बताना है कि कौन सा स्टेटमेंट आपका नॉट करेक्ट है। The four terminal B H bond are two central two electron bond. जो आपका जो टर्मिनल बॉन्ड्स हैं ये वाले, तो ये जो टर्मिनल बॉन्ड्स आपको दिए हुए हैं ये टू सेंटर टू इलेक्ट्रॉन होते हैं, बिल्कुल सही बात है, two centre two electron bond होते हैं। The four terminal hydrogen bond atom and the two boron atom lie on the same plane. Six atom maximum lie करते हैं सेम प्लेन में, तो ये भी बात सही है, सिक्स एटम सेम प्लेन में लाई करेंगे। ये ब्रिज वाले ऊपर और नीचे लाई करते हैं, अलग प्लेन में लाई करते हैं। Both the boron atom are S P two hybridise. आपसे कह रहा है कि दोनों बोरॉन एटम जो हैं वो एस पी टू हाइब्रिडाइज होंगे, ये स्टेटमेंट गलत है। डाइबोरेन में बोरॉन एस पी थ्री हाइब्रिडाइज्ड होता है। There are three centre two electron bond, कितने होंगे, दो होंगे, बिल्कुल सही है। ब्रिज में हमारे three centre two electron bond होंगे, तो ऑप्शन हमारा क्या हो जाएगा, ऑप्शन थर्ड करेक्ट हो जाएगा। फिर जो हमारे पास क्वेश्चन है वो आया बफर से, बड़ा इजी, आयनिक से क्वेश्चन बड़ा आसान सा है, आपसे बफर कैलकुलेशन की बात कर रहा है। pH of the solution containing 50 ml each of, uh, 0.1 molar, uh, sodium acetate and 0.01 molar acetic acid given है pKa of, uh, 4.57। Acidic buffer है, अगर मैं इसका पीएच कैलकुलेट करूं तो ये आएगा pKa plus log, ऊपर आपका आ जाएगा, uh, ये जो सॉल्ट है और नीचे आपका एसिड आ जाएगा। pKa की वैल्यू है 4.57, यहाँ पे आपकी वैल्यू आ जाएगी 0 लॉग 0.1 डिवाइडेड बाय 0.01, इसको सॉल्व करेंगे तो ये आ जाएगा लॉग 10, लॉग 10 की वैल्यू होती है 1, तो यहाँ पे ऐड करेंगे 1 तो ऑप्शन हमारा क्या आ जाएगा, 4 करेक्ट आ जाएगा। 74 का सही आंसर क्या हो जाएगा, 4 हो जाएगा, 5.57। Next question is 57, which among the following incorrect statement. फिर से इनकरेक्ट स्टेटमेंट आपसे पूछ रहा है। C2 molecule has 4 electron in, uh, its two degenerated pi molecular orbital. H2 plus has 1 electron, H two O two plus ion is diamagnetic. अब यार देखो, अगर आपको इनकरेक्ट ही चूज करना है तो O2 के अंदर इलेक्ट्रॉन होते हैं 16, ये भी आपका पैरामैग्नेटिक होता है। O2 plus बनाओगे इलेक्ट्रॉन हो जाएंगे 15, तो ये भी पैरामैग्नेटिक है। अगर O2 minus बनाओगे 17, ये भी आपका पैरामैग्नेटिक है। तो ध्यान रहे बेटा कि ऑक्सीजन के प्लस मॉलिक्यूल माइनस मॉलिक्यूल और ऑक्सीजन खुद O2 plus one plus two, उसकी बात कर रहे हैं, माइनस टू या प्लस टू की बात नहीं कर रहे। तो ये क्या होंगे, डायामैग्नेटिक नहीं होते, पैरामैग्नेटिक होते हैं। क्यों भाई, ए ये आपके ऑड इलेक्ट्रॉन सिस्टम है और ऑड इलेक्ट्रॉन को तो आप वैसे भी पैरामैग्नेटिक ही करोगे, डायामैग्नेटिक नहीं करोगे। तो ऑप्शन हमारा क्या हो जाएगा, थर्ड करेक्ट हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 75 का। अगला है हमारे पास question, amongst the following which one will have maximum lone pair lone pair electron repulsion, जिसके अंदर पहले लोन पेयर कैलकुलेशन कर लो। I F five, iodine के पास 7 इलेक्ट्रॉन, 5 बॉन्ड बन गए, एक lone pair. S F four, six electron, 4 bond बन गए, एक lone pair. X G F two, eight electron, 2 bond बन गए, 6 इलेक्ट्रॉन बचे, 3 lone pair. C L F three, 7 electron हो गए, 3 बॉन्ड बन गए, 7 में से 3 चले जाएंगे तो हमारे पास 4 इलेक्ट्रॉन बचेंगे, 2 लोन पेयर। तो यहाँ पे सबसे ज़्यादा लोन पेयर किस पे है, एक्स जी एफ टू पे है, तो इसीलिए इसमें सबसे ज़्यादा रिपल्शन आपको देखने को मिलेगा। तो हमारा ऑप्शन कौन सा करेक्ट हो गया, ऑप्शन हमारा थर्ड करेक्ट हो गया। आइए सीधे से क्वेश्चन करते हैं। What mass percentage 95% pure C A C O three will be required to neutralise 50 M L of 0.5 molar H C L solution according to the following reaction. आप इसमें अगर कैलकुलेट करेंगे, एच सी एल को यहाँ से निकालेंगे बेटा, तो कैलकुलेशन करने में आपको एक चीज़ समझ में आएगी। जैसे हम बात करें 0.5 मोलर एच सी एल कितना दिया हुआ है, 50 एम एल दिया हुआ है, तो यहाँ से हम क्या निकाल सकते हैं बेटा, इसका वेट निकाल सकते हैं। इसको न्यूट्रलाइज करने के लिए क्या निकाल सकते हैं, सी ए सी ओ थ्री का अमाउंट निकाल सकते हैं आप बैलेंसिंग में। और जितना अमाउंट आएगा, जैसे अमाउंट आएगा 1.25 ग्राम आएगा, ठीक है, सॉल्व करके, और 1.25 ग्राम आएगा, ये कब होता, जब 100% प्योर होता। अब 100% तो प्योर है नहीं, हमारे पास 95% प्योर है। इसका मतलब ये है कि मैं अभी क्या करूं, इसका 5% और निकालूं और इस 5% को निकाल के इसमें ऐड कर दूं। तो ये 5% निकाल के ऐड करूंगा तो ये वैल्यू क्या आएगी, 1.25 से थोड़ी सी ज़्यादा आएगी, ज़्यादा ज़्यादा नहीं आएगी। तो हमारे पास क्या आ जाएगा, ऑप्शन फर्स्ट करेक्ट आ जाएगा। ये क्वेश्चन सिंपली आप, अ, बैलेंसिंग से या फिर आप, अ, स्टोइकियोमेट्री से या फिर लिमिटिंग रिएजेंट से सॉल्व कर सकते हैं। बहुत ही आसान क्वेश्चन हमारे पास हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है हमारे पास क्वेश्चन नंबर 78, बड़ा इजी क्वेश्चन, इनकरेक्ट स्टेटमेंट। पहला स्टेटमेंट देखते हैं, oxidation number of K in K O two. NCERT से डायरेक्टली क्वेश्चन है, इसमें दे रखा है प्लस फोर। ध्यान रहे के ओ टू भले ही है लेकिन के की ऑक्सीडेशन हमेशा क्या होती है, प्लस वन स्टेट होती है, और यहाँ पे ओ टू की भी ऑक्सीडेशन स्टेट क्या हो जाएगी, माइनस वन, यानी ये आ जाएगा सुपर ऑक्साइड। तो आपका पहला स्टेटमेंट ही गलत दिया हुआ है, बाकी हमारे स्टेटमेंट सही है। अगला है हमारे पास gadolinium has low value of third ionization enthalpy because of. अगर गैडोलिनियम की बात करोगे तो यहाँ पे आपके पास जो एफ है इसमें सेवन इलेक्ट्रॉन आ जाएंगे, ठीक है, डी के अंदर इलेक्ट्रॉन आ जाएंगे एक और एस के अंदर दो इलेक्ट्रॉन, ये दो इलेक्ट्रॉन क्या हो जाएंगे, डोनेट हो जाएंगे। अब रही बात थर्ड आयोनाइजेशन एंथैल्पी की, तो यहाँ पे जो एफ है, एफ के अंदर क्या है, सारे आपके अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है, यानी एक दो तीन चार पाँच छः सात, ठीक है, और यहाँ पे डी है, पाँच होंगे डी, डी में एक इलेक्ट्रॉन यहाँ पे भरा हुआ है। तो यहाँ पे क्या हो गया, एक्सचेंज एंथैल्पी, क्योंकि हाफ फिल्ड और फुल फिल्ड क्यों सबसे ज़्यादा स्टेबल होते हैं, क्योंकि इनकी एक्सचेंज, इलेक्ट्रॉन एक्सचेंज एंथैल्पी क्या होती है, हाई होती है, इसीलिए ये क्या होते हैं, सबसे ज़्यादा स्टेबल होते हैं। तो यहाँ पे सही आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन फर्स्ट हो जाएगा, हाई एक्सचेंज एंथैल्पी, तभी ये क्या रहेगा, सबसे ज़्यादा स्टेबल रहेगा। क्वेश्चन नंबर 80 थोड़ा सा ट्रिकी क्वेश्चन है, ट्रिकी क्वेश्चन में आपको देखना है, the given graph is representation of kinetics of a reaction. आपको एक ग्राफ दिया हुआ है वाई और एक्स में कांस्टेंट टेम्परेचर में, और ये कह रहा है कि आपकी रिएक्शन काइनेटिक को डिफाइन कर रहा है। कौन सी काइनेटिक को डिफाइन कर रहा है ये आपको बताना है। बड़ा आसान हो गया, कैसे बताओगे आप? <clears throat> जीरो ऑर्डर, अगर मैं वाई एक्सिस को कंसंट्रेशन ले लूँ, एक्स एक्सिस को टाइम ले लूँ, और फर्स्ट ऑर्डर वाई एक्सिस को रेट कांस्टेंट ले लूँ और एक्स एक्सिस को कंसंट्रेशन ले लूँ, तो सेकंड वाले के हिसाब से सही है। फर्स्ट वाले में देखें टाइम के साथ साथ कंसंट्रेशन क्या होती है, डिक्रीज होती है फॉर जीरो ऑर्डर, तो ये फर्स्ट वाला तो नहीं हो सकता आंसर। सेकंड में कह रहा है rate and concentration, T half and concentration. Zero order के लिए रेट और कंसंट्रेशन का कर्व कांस्टेंट होता है, क्योंकि रेट प्रोपोर्शनल होता है के के, सॉरी कंसंट्रेशन ऑफ, uh, इसकी पावर जीरो के, ये जीरो है तो इसका मतलब R is equal to K निकल के आता है, कांस्टेंट वैल्यू में आता है, तो आर के जीरो ऑर्डर के लिए है, तो यहाँ पे आपका ऑप्शन हमारा फर्स्ट करेक्ट हो जाएगा। सेम एज टी हाफ का भी फॉर्मूला अगर आपको याद हो, T half zero point six nine three upon K constant value है, तो ये भी आपका क्या रहेगा, कांस्टेंट कर्व आपको देखने को मिलेगा। इनकरेक्ट स्टेटमेंट रिगार्डिंग एंजाइम is, आपसे कह रहे हैं कि एंजाइम के रेस्पेक्ट में इनकरेक्ट स्टेटमेंट आप बताइए। अरे साहब बड़ा सरल सवाल है।
Like chemical catalysis enzyme reduce the activation energy of bio process. भाई हमें भी पता है कि एक्टिवेशन एनर्जी को क्या कर देता है, डिक्रीज कर देता है। कौन डिक्रीज कर देता है? जो आपका एंजाइम है। तो ये स्टेटमेंट तो ठीक है, हमें क्या बताना है, incorrect. Enzyme are polysaccharide. Saccharides कौन होते हैं बेटा? जो आपके शुगर वाले होते हैं वो सैकेराइड होते हैं, और एंजाइम क्या होते हैं? प्रोटीन्स होते हैं। तो ये वाला स्टेटमेंट इनकरेक्ट है और यही हमारा आंसर हो गया। अगला सवाल है question number 82, identify the incorrect statement from the following. All the five, five, four D orbital have shape similar to the respective three D orbital. बेटा अगर थ्री डी और फोर डी की शेप की बात करें तो पांचों की पांचों की शेप क्या रहेगी? कोई भी डी का ऑर्बिटल है उन सबकी शेप क्या रहेंगी, चाहे फोर डी का हो, फाइव डी का हो, सिक्स डी का हो, शेप क्या रहेंगी, सिमिलर रहेंगी। तो ये स्टेटमेंट तो आपका सही है, इनकरेक्ट पूछा है। In an atom the all five three D orbitals are equal in energy in free state. बिल्कुल सही बात है कि फ्री स्टेट में जो भी पांचों ऑर्बिटल हैं डीजनरेसी की वजह से वो क्या रहेंगे, सेम एनर्जी के रहेंगे। ठीक है, okay. The shape of dx, dy, dz, uh, uh, dxy, dyz, dzx orbital are similar to each other and dx square minus y square and dz square are similar to each other. बेटा पहला वाला पार्ट इसका सही है, सेकंड वाले पार्ट में इसने गलती कर दी, तो यही आपका आंसर सही हो जाएगा, मतलब यही इनकरेक्ट स्टेटमेंट हो जाएगा। लास्ट भी देख लो, all the five five D orbital are different in size. बिल्कुल सही बात है, साइज में चेंज होंगे, शेप हमारी सेम होगी, फाइव डी का साइज बड़ा होगा, फोर डी का साइज हमारा छोटा होगा। आते हैं रेडॉक्स का एक बढ़िया सा इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री का भी एक दोनों मिक्स करके एक क्वेश्चन है। Given below are half cell reaction आपको दे रखी है, एक रिएक्शन दे रखी है उसमें हाफ सेल वैल्यू दे रखी है। Will be, uh, will the perma-, permanganate ion MnO4 liberate O2 from the water in the presence of an acid? आपसे कह रहा है कि क्या एसिड की प्रेजेंस में आपका MnO4 और वाटर से O2 को लिबरेट कर पाएगा? बिल्कुल, MnO4 क्या होता है कि MnO4 high grade oxidising agent होता है, वाटर को भी ऑक्सीडाइज कर सकता है, तो वाटर को भी ऑक्सीडाइज कर सकता है, इसका मतलब ये है। तो यहाँ पे आंसर तो यस होगा, तो नो वाले हटा दो। फिर आपसे कह रहा है कि यहाँ पे यस होगा, इसमें ई नॉट सेल की वैल्यू आपको निकालनी है, तो ई नॉट सेल की वैल्यू कैसे निकालेंगे? इसका जो वैल्यू दे रखी है ये आपको रिडक्शन पोटेंशियल दे रखा है, तो इसका ऑक्सीडेशन पोटेंशियल अगर लिखूंगा तो ये हो जाएगा plus one point five one zero, और ये इसका आपको क्या दिया हुआ है, ओ टू से ओ, ओ जीरो से माइनस टू जा रहा है, तो ये आपका कैसा है, रिडक्शन पोटेंशियल दिया हुआ है। अब हमें अगर कैथोड ई नॉट सेल निकालना है तो E cathode minus E anode होता है, वैल्यू को अगर आप पुट करेंगे तो यहाँ से हमें क्या मिल जाएगा बेटा, दोनों की वैल्यू माइनस होगी, तो माइनस होके जो वैल्यू आएगी वो हमारी आ जाएगी 0.287। आपका ऑप्शन नंबर 4 करेक्ट हो जाएगा। ऑप्शन नंबर हमारा कौन सा करेक्ट हो जाएगा, 4 करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं।
अगेन एस ब्लॉक से क्वेश्चन है हमारे पास, lithium, sodium, potassium, K O H and caesium. भाई अगर आपको कुछ नहीं पता तो ये पता है सीजियम का हम यूज़ करते हैं फोटो इलेक्ट्रिक सेल्स बनाने में, ठीक है। तो आपका डी का ऑप्शन फोर हो जाएगा, डी का ऑप्शन फोर एक ही दे रखा है तो ऑप्शन थर्ड हमारा करेक्ट हो जाएगा। लिथियम आयन बैटरी हम यूज़ करते हैं तो एल आई का क्या हो जाएगा, इलेक्ट्रोकेमिकल सेल। के ओ एच को हम यूज़ करते हैं एड्सॉर्बेंट ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड, तो इसका सी का फर्स्ट हो जाएगा। एन ए क्या हो जाएगा, जो फास्ट ब्रीडर, अ, अ, रिएक्टर होते हैं उसमें हम N A as a coolant use करते हैं, तो यहाँ पे ऑप्शन हमारा थर्ड बड़ा सही है। मैच द फॉलोइंग बड़े आसान है। आपसे कह रहा है question number 85, the acidic strength of monosubstituted nitrophenol is higher than the phenol because of electron withdrawing nitro group. सही बात है, चाहे आपका ऑर्थो या पैरा हो, इन सब की, अ, नाइट्रो ग्रुप की जो एसिडिक स्ट्रेंथ होती है वो आपकी फिनॉल से ज़्यादा होती है, इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप है। माइनस आई दिखाएगा या माइनस are दिखाएगा, माइनस, अ, रेजोनेटिंग इफेक्ट दिखाएगा। अगर सेकंड स्टेटमेंट की बात करते हैं, orthophenol, metaphenol, uh, metanitrophenol and paranitrophenol will have same acidic strength as they have one nitro group attach to the phenolic ring. बेटा जो ऑर्थो है और पैरा है, इसमें पैरा की सबसे ज़्यादा एसिडिक होती है, फिर आपकी ऑर्थो की होती है, फिर आपकी मेटा की होती है, ठीक है, क्योंकि ऑर्थो में आपकी हाइड्रोजन बॉन्डिंग भी बन जाती है, पैरा में नहीं बनती है, अच्छा खासा आपका रेजोनेटिंग इफेक्ट भी लग रहा होता है, मेटा में आपका इंडक्टिव लगता है, तो ये स्टेटमेंट आपका गलत हो गया। तो only first statement is correct, तो यहाँ पे सही आंसर क्या हो जाएगा, option 2। Section B, choiceable chemistry. The pollution due to oxide of sulphur gets enhanced due to the presence of. अब ये इन्वायरमेंटल chemistry का बढ़िया सा क्वेश्चन है, आपसे कह रहा है कि पोल्यूशन जो है सल्फर के ऑक्साइडों द्वारा होने वाले प्रदूषण में निम्नलिखित में से किसकी उपस्थिति द्वारा वृद्धि हो जाती है। तो सबसे ज़्यादा जो वृद्धि होती है वो किससे होगी, देखो आप ध्यान रहे इस बात का कि पर्टिकुलेट मैटर बिल्कुल भैया इसमें तो ज़रूरी है, पर्टिकुलेट मैटर की वजह से तो सबसे ज़्यादा वृद्धि आपको देखने को मिलती है, धूल के कण जितने ज़्यादा होंगे उतनी ज़्यादा आपकी, अ, पॉल्यूशन में इन्हेंस होगी, सल्फर के ऑक्साइड भी बढ़ेंगे। ओजोन की बात करें बिल्कुल सही बात है, हाइड्रोकार्बन्स की बात करें तो हाइड्रोकार्बन भी ठीक है, सही चल रहा है, लेकिन, अ, सॉरी हाइड्रोकार्बन नहीं, हाइड्रोकार्बन नहीं, यहाँ पे हाइड्रोजन परऑक्साइड, तो परऑक्साइड हो गया क्योंकि ये आपका एक नेसेंट ऑक्सीजन ये भी देगा, नेसेंट ऑक्सीजन ये भी देगा और पर्टिकुलेट मैटर हो गया, तो इनकी वजह से हमारा क्या हो जाएगा, सबसे ज़्यादा सल्फर के ऑक्साइड्स बढ़ जाते हैं नेचर में, पॉल्यूशन में, तो ऑप्शन हमारा फर्स्ट करेक्ट हो जाएगा।
Correct IUPAC naming of the compound, भाई नंबरिंग आप यहाँ से करिए, वन यहाँ से करो, one two three four five six. तो यहाँ पे आप देखो वन ब्रोमो है, वी से स्टार्ट हो रहा है, फाइव क्लोरो है, और आप इसको देख लो, मैं आपका मेन फंक्शनल ग्रुप तो ऑल है, तो यहाँ पे आ जाएगा one bromo five chloro four methyl hexane three ol. तो आपका ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, फोर हो जाएगा। One bromo five chloro four methyl hexane three ol. बड़ा इजी क्वेश्चन आईयूपीएसी नेमिंग से। हाँ ये आया इक्विलिब्रियम से आया, एक ही क्वेश्चन आया, एक और आया था आयनिक वाला और एक ये आ गया। Three O two gives two O three for the above reaction two ninety eight kelvin पे केसी की वैल्यू दे रखी है three into ten to the power minus fifty nine, बहुत ही कम वैल्यू दे रखी है, यानी ये आपका डिकम्पोजिशन इतना अच्छे से होता नहीं होगा। और ओ टू का इक्विलिब्रियम कंसंट्रेशन गिवन है डेट इज zero point zero four, और ओ थ्री का कंसंट्रेशन आपको कैलकुलेट करना है, यही करना है कैलकुलेट। तो बिल्कुल सिंपल फॉर्मूला लगाइए, केसी की फॉर्मूला क्या हो जाएगा, केसी का फॉर्मूला दे रखा है, केसी की value three into ten to the power minus fifty nine. अब इसको पूरा सॉल्व करने की जरूरत तो है नहीं। आप प्रोडक्ट की वैल्यू देखिए, प्रोडक्ट क्या है ओ थ्री, ओ थ्री का क्या है square divided by O two, O two का क्या है क्यूब, यही है product divided by reactant. Concentration किसकी दे रखी है, इक्विलिब्रियम कंसंट्रेशन ओ टू की कंसंट्रेशन आपको गिवन है, यानी ये वैल्यू आपको गिवन है, कितनी गिवन है पॉइंट जीरो फोर। तो इसको कैसे लिखेंगे, three into ten to the power minus fifty nine, तो ये हो गया, ये हो जाएगा ओ थ्री की कंसंट्रेशन का square divided by zero point zero four को हम लिख सकते हैं four into ten to the power minus two, इसका क्यूब। तो फोर का क्यूब हो गया चार चौक सोलह चौका चौंसठ, और ये आपको क्या हो जाएगा दस की घात माइनस छः, ये माइनस छः आ जाएगा मल्टीप्लाई में, तो ये आ जाएगा आ, आपकी पावर क्या हो जाएगी ऐड ऐड हो जाएगी, तो ये आपका कितना हो जाएगा ten to the power minus fifty nine in into ten to the power minus six, तो ये आपका क्या आ जाएगा सिक्सटी फाइव, और इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो ये करीब सिक्सटी फोर के आसपास बन जाएगा माइनस सिक्सटी फोर। जब हम इसका स्क्वायर रूट निकालेंगे ten to the power minus sixty four का, तो ये आ जाएगा ten to the power minus thirty two, तो सही आंसर आपका क्या हो जाएगा ये आ जाएगा। बाकी आप देखें ये हो नहीं सकता, माइनस सिक्सटी थ्री पावर दे रखा है, ये प्लस में दे रखा है, तो ये भी नहीं होगा, ये भी नहीं होगा, तो आपका ऑप्शन हमारा क्या हो जाएगा फोर हो जाएगा। बाकी पूरा सॉल्व करने की जरूरत है नहीं। क्वेश्चन नंबर हमारे पास फिर से मैच द फॉलोइंग है एटी नाइन, एटी नाइन क्वेश्चन की अगर हम बात करें, दो आयरन के ओर दिए हुए हैं। जैसे अगर हम बात करें हेमेटाइट, हेमेटाइट क्या होता है F E two O three, F E two O three यानी ये हो गया फर्स्ट का थर्ड। मैग्नेटाइट क्या होता है F E three O four, F E O और F E two O three का मिक्सचर।
कैलानाइन, कैलामाइन की बात करें, अब यहाँ से बड़ा आसान हो गया, क्या आप इसको मैच कर पा रहे हो? फर्स्ट का थर्ड, तो ये दो तो ऑप्शन नहीं होंगे, इन दोनों में से होंगे। अच्छा ये दोनों लगाओगे तो बात बराबर आएगी। अब हम यहाँ पे फंस गए, तो अब हम यहाँ पे बात करेंगे भैया अगले दो देखते हैं। 89 क्वेश्चन है हमारे पास, इसको अगर हम सॉल्व करते हैं तो यहाँ पे हमको क्या मिलेगा, कैलानाइन। कैलानाइन क्या होता है, जिंक कार्बोनेट। तो जिंक कार्बोनेट का ऑप्शन क्या है, सेकंड, तो ये हमारा ऑप्शन क्या हो जाएगा, फर्स्ट करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, कायोलिनाइट क्या होता है, एल्यूमिनियम सिलिकेट होता है, ऑप्शन फर्स्ट। आते हैं ऑर्गेनिक में, क्वेश्चन नंबर 90। इन ल्यूकास टेस्ट आपको दे रखा है, ल्यूकास टेस्ट दिया हुआ है, primary secondary and tertiary alcohol are distinguish on the basis of their reactivity with concentrated HCl plus ZnCl2 are known as Lucas reagent. बात सही है, पहला स्टेटमेंट हमारा करेक्ट है क्वेश्चन नंबर 90 में। सेकंड स्टेटमेंट की बात करते हैं। सेकंड स्टेटमेंट कह रहा है primary alcohol are most reactive and immediate produce turbidity at room temperature on the reaction में। बेटा 6 से 7 घंटे लगते हैं, तो ये तो आपका तुरंत टर्बिडिटी नहीं देगा, तो आप, आपका क्या हो जाएगा, ये वाला स्टेटमेंट गलत हो जाएगा, तो ऑप्शन हमारा सेकंड करेक्ट हो जाएगा। First statement is correct, second statement is incorrect. In the neutral of faintly alkaline medium, KMnO4 oxidize iodide to iodate. I negative को कन्वर्ट कर रहा है IO3 negative में। The change in oxidation state of manganese in this reaction. Manganese भाई बेसिक की बात करें, अल्कलाइन मीडियम की बात करें, MnO4 negative convert होता है MnO2 में, और ये अगर आपका MnO2 में कन्वर्ट हो रहा है तो यहाँ पे ऑक्सीडेशन स्टेट कितनी होगी, प्लस सेवन से जो चेंज आएगी वो किस में आएगी, प्लस सेवन से प्लस फोर में चेंज आएगी। किस में चेंज आएगी, प्लस सेवन से प्लस फोर में चेंज आएगी। तो यहाँ पे ऑप्शन हमारा क्या हो जाएगा, 4 करेक्ट हो जाएगा। आपसे कह रहा है फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन आपको दिया हुआ है, product initial concentration of A is 0.1 which become 0.001 molar after 5 minute, the rate constant for the reaction in minute inverse. भाई इसको आप सीधे से कर लो, फॉर्मूला लगा लो। क्या लगाओगे फॉर्मूला, अगर आपको नहीं आता तो वो सीधे से फॉर्मूला क्या होएगा, वन अपॉन टी, टी कितना दिया हुआ है 5 मिनट, ठीक है, और यहाँ पे आ जाएगा लॉग, प्रोडक्ट की कंसंट्रेशन कितनी गिवन है 0.001, अच्छा A naught, sorry A naught कितना गिवन है, ए नॉट हमारे पास है 0.1, और ये वैल्यू क्या दे रखी है आफ्टर 5 मिनट, ये वैल्यू कितनी हो जाती है 0.001। अच्छा इसको अगर हम सॉल्व करेंगे तो ये आ जाएगा आपका, हटाओ इसको टेन टू दी पावर, ये बन गया माइनस थ्री, ये हो गया ten to the power minus one, solve करेंगे ये आएगा ten to the power two, two आगे आ जाएगा तो two by five log टेन, लॉग टेन की वैल्यू क्या होती है, एल एन टेन लिख दो, एल एन टेन, ये टू पॉइंट थ्री जीरो भी थ्री भी आएगा ना, तो two into two point three zero three, ठीक है। तो ये हो जाएगा two into two point three zero three divided by five. अब क्या करो, टू से मल्टीप्लाई टू से डिवाइड कर लो तो ये टेन हो जाएगा, तो four into two point three zero three divided by ten easy हो जाएगा, इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो चार तिया बारह, चार दूनी आठ और एक नौ डिवाइडेड बाय टेन, तो इसको अगर सॉल्व कर लेंगे तो पॉइंट नाइन टू आ जाएगा, ऑप्शन हमारा फर्स्ट करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। ऑप्शन हमारा क्या हो जाएगा, फर्स्ट करेक्ट हो जाएगा। Compound X on reaction with O three followed by the zinc H two O gives formaldehyde and two methyl propanal as the product. Compound X बताना भाई, दो चीज़ें दे रखी हैं, एक तो फॉर्मेल्डिहाइड दे रखा है आपको, H यहाँ पे, H यहाँ पे, और साथ में आपसे क्या कह रहा है कि टू मिथाइल प्रोपेनल बना है। टू मिथाइल प्रोपेनल क्या हो गया भाई, आपको ध्यान रखना है बेटा, प्रोपेनल मतलब एल्डिहाइड ग्रुप है, यहाँ पे H लगा दो और टू मिथाइल एक दो तीन प्रोपेनल और टू मिथाइल हो गया, इतना आ गया। अब आप इसमें यूज़ क्या कर रहे हो, आपका, अ, ओजोनोलिसिस करा रहे हो, तो ओजोनोलिसिस में ये हटा दो और डबल बॉन्ड लगा दो, तो डबल बॉन्ड में क्या हो जाएगा, सी डबल बॉन्ड सी, और यहाँ पे क्या हो जाएगा सी, सी एच थ्री और ये सी एच थ्री। तो ये आपको अगर कंपाउंड की बात करें तो ये कंपाउंड हमारा क्या हो जाएगा, ये कंपाउंड हो जाएगा आपका three methyl but one ene, one two three, three methyl but one ene, तो ऑप्शन हमारा फोर करेक्ट हो जाएगा। Hundred, ten litre flask, sorry hundred नहीं, टेन लीटर फ्लास्क, अ, में सत्ताईस डिग्री सेल्सियस पे ऑक्सीजन के चौंसठ ग्राम है और ये ब-, दे रखा है कि आपका आइडियल बिहेवियर कर रही है, आपको, अ, बार में प्रेशर बताना है कि बार में प्रेशर कितना होगा और आपको आर की वैल्यू बार में गिवन है। क्या लगाओ, P V is equal to N R T लगा दो, P V is equal to N R T लगा दोगे, वॉल्यूम आपको गिवन है, आर आपको गिवन है, टी आपको गिवन है, ठीक है, और क्या निकालना है, पी निकालना है। बड़ा आसान क्वेश्चन है, तो इसको अगर आप सॉल्व करोगे तो सही आंसर क्या हो जाएगा, क्वेश्चन नंबर 94 आपका ऑप्शन नंबर थ्री आ जाएगा, फोर पॉइंट नाइन। बड़ा आसान है, P V is equal to N R T, कुछ ज़्यादा झंझट करना ही नहीं है। The order of energy absorb which is responsible for the colour of complex. आपसे कह रहा है कि कौन सी, uh, किसके लिए colour complex, order of energy बताना है, which is, uh, which is responsible for the colour of complex. अब इसको किसके बेसिस पे बताना है ये देखना है कि किसका का-, कलर डार्क होगा, किसका कलर लाइट होगा, और इसके लिए ही हमें देखना है कौन सा आपका कलर दिखाएगा, कौन सा आपका कलर नहीं दिखाएगा।
तो अगर हम बात करें यहाँ पे इथाइलिन डाइअमाइन निकल के साथ ये आपका कॉम्प्लेक्स बना है, तो ये सबसे ज़्यादा एनर्जी एब्जॉर्ब करेगा, यानी ये जो आपका कलर दिखाएगा आराम से कलर कॉम्प्लेक्स दिखा सकता है, सबसे ज़्यादा इंटेंसिटी इसी की होगी। तो ऑप्शन सी यानी ये दो तो गलत हो गए, इन दोनों में से एक ऑप्शन सही होना चाहिए। क्वेश्चन नंबर 95 की अगर बात करें तो फिर इन दो में आप देखिए, इन दो में अगर आप देख रहे हैं तो यहाँ पे इथाइलिन डाइअमाइन दो हैं और यहाँ पे इथाइलिन डाइअमाइन एक है, यहाँ पे बाकी वाटर कंटेंट। तो यहाँ पे फिर से कलर एब्जॉर्प्शन की बात करें तो भैया बी का कलर एब्जॉर्प्शन क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा, ए का कलर एब्जॉर्प्शन ज़्यादा होगा, तो यहाँ पे ऑप्शन आपका सेकंड करेक्ट हो जाएगा। आपसे कह रहा है कि which one of the following is not formed when acetone reacts with two pentanone in the presence of dilute NaOH followed by heating. फिर से सुन लो, acetone reacts with two pentanone, acetone तो आप सब जानते ही हैं, C H three C O C H three, और इसको रिएक्ट किससे कराना है, टू पेंटेनोन से। टू पेंटेनोन क्या हो गया, C H three C double bond O और यहाँ पे C S C S two C S two C S three, एक दो तीन चार पाँच, ठीक है। In the presence of dilute NaOH, भाई आप सब जानते हैं ये कौन सी रिएक्शन है, कंडेंसेशन कराना है, एल्डोल का प्रोडक्ट बना दोगे आप फटाफट से। और यहाँ पे आपकी जो रिएक्शन होके आएगी डाइल्यूट NaOH के साथ हीटिंग करने पे, तो आपका जो सही प्रोडक्ट आ जाएगा वो प्रोडक्ट आ जाएगा ऑप्शन नंबर वन, यहाँ पे डिहाइड्रेशन हो जाएगा और यहाँ पे आपका कीटोन, ठीक है। Question number 97, find the EMF of the cell in which following reaction take place at 298 Kelvin. ठीक है, ये आपको रिएक्शन दे रखी है, यहाँ पे कंसंट्रेशन भी गिवन है और आपको कह रहा है और ये सब कुछ दे रखा है। फाइंड आउट क्या करना है, EMF of the cell find out करना है, ई सेल निकालना है। E cell is equal to क्या हो जाएगा, नर्स्ट इक्वेशन लगा दोगे ई नॉट सेल, और यहाँ पे क्या हो जाएगा, आपको ये वैल्यू भी दे रखी है two point three zero three R T upon N, ये हो गया zero point zero five nine upon N, और यहाँ पे log product divided by reactant ये करोगे। जब इसको सॉल्व करोगे तो सॉल्व करने के बाद हमारे पास जो आंसर आ जाएगा वो आंसर आ जाएगा सेकेंड 0.9614 वोल्ट। सीधी सी बात है, इसमें केवल फॉर्मूला अप्लाई करना है और आंसर आ जाएगा। अच्छा, कंसंट्रेशन की बात करें, निकल के लिए कंसंट्रेशन प्रोडक्ट है तो ये आ जाएगा ऊपर 0.001 और ये आ जाएगा कंसंट्रेशन ऑफ एजी 0.001। तो यहाँ पे एक चीज़ और क्लियर हो जाएगी कि भैया ये आ जाएगा लॉग आपका और इसका स्क्वायर आ जाएगा, इसका वो आ जाएगा, तो ये वैल्यू आ जाएगी ten to the power minus three, ठीक है, थ्री आपका आगे आ जाएगा। सॉल्व करेंगे तो ये वैल्यू टेन वोल्ट से कम आपको देखने को मिलेगी। एन की वैल्यू कितनी होगी ये आपको देखना पड़ेगा, इलेक्ट्रॉन कैंसिल आउट करके। यहाँ पे एन की वैल्यू वैसे टू आएगी तो N is equal to two होएगा, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, बाकी आप सॉल्व कर लीजिएगा।
If radius of second Bohr orbit, uh, of helium plus ion is 105.8 picometer, what is the radius of third Bohr orbit of lithium plus 2 ion? Lithium plus 2 ion के लिए जो रेडियस होगा वो आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर 98। सिंपल सा फॉर्मूला लगाइए रेडियस के ऑर्डर का, रेडियस के ऑर्डर का फॉर्मूला आप लगा देंगे तो हमारे पास जो आंसर आ जाएगा, कौन से ऑर्बिट की बताना है, थर्ड ऑर्बिट की हमें बात करनी है। तो थर्ड ऑर्बिट के लिए जो हमारे पास फॉर्मूला आएगा, वैल्यू आएगी वो आ जाएगी 158.7 एंगस्ट्रॉन्ग। ध्यान रहे पिकोमीटर में गिवन है, आंसर हमें एंगस्ट्रॉन्ग में भी निकाल सकते हैं। <coughs> ठीक है, तो एंगस्ट्रॉन्ग में अगर आप आंसर निकालेंगे तो एंगस्ट्रॉन्ग की वैल्यू आएगी। चलिए, copper crystal in FCC unit cell with cell edge, ये सही था, with cell edge length of 3.608 into 10 to the power minus 8 centimeter, the density of copper is 8.92 gram per centimeter cube. Calculate the atomic mass of copper. भाई सीधे डेंसिटी का फॉर्मूला फर्स्ट चैप्टर से आप उठाइए, लगाइए सॉलिड स्टेट से, तो आप देखेंगे यहाँ पे जो आपको वैल्यू मिलेगी वो 65 यू मिल जाएगी सॉल्व करके डेंसिटी के फॉर्मूले से। लास्ट क्वेश्चन जो हमारे पास है ऑर्गेनिक chemistry का, product, product form from the following reaction sequence is, इस सीक्वेंस में जो प्रोडक्ट फॉर्म होगा उसकी बात करनी है। साइनोबेंजीन आपको गिवन है, लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड यूज़ कर रहे हो, फिर वाटर से करा रहे हो, N A N O two use कर रहे हो, एच सी एल बन रहा है और एच टू ओ आप ले रहे हो, और फिर यहाँ पे क्या होगा, रिडक्शन होगा, अमाइन बनेगा, एलिफेटिक अमाइन बन जाएगा। एलिफेटिक अमाइन बनने के बाद यहाँ पे डायजोनियम सॉल्ट बनेगा, एच सी एल से आप यूज़ करोगे तो, आ, आ, बेंजीन आ जाएगा, फिर आप हाइड्रोलिसिस कराओगे तो यहाँ पे क्या बन जाएगा, अल्कोहल आ जाएगा। तो यहाँ पे सीधी सी बात है, आपके सीधा सा प्रोडक्ट बनेगा अल्कोहल, कोई ज़्यादा सोचने वाली बात नहीं है। करेक्ट आंसर हमारा क्या हो जाएगा, थर्ड हो जाएगा। तो ये तो थे हमारे chemistry के क्वेश्चंस। उम्मीद है कि आपको ये सारे क्वेश्चंस, आ, समझ में आए होंगे। आपने अपनी, आ, जो भी डेटा है उसको चेक कर लीजिएगा, जो भी आपने फिलअप किया उसको चेक कर लीजिएगा। मिलते हैं आपके साथ नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए bye bye, tata, take care. नए बैचेस NEET के स्टार्ट हो चुके हैं तो आप एनरोल कर सकते हैं फटाफट से, जल्दी से। बाय।